Welcome. आज UniPress के एक ख़ास प्रोग्राम आप और आपकी सेहत में फिर से आपका इस्तकबाल है। आज की टॉपिक है हड्डियों में Nutrition की कमी से होने वाला दर्द। जैसा कि व्यूअर्स ने पॉपिंग ऑफ बोन के नाम से आ, पूछा है हमसे सवाल कि जो हमारे हकीम साहब हैं वो ये समझाएं कि आखिर ये पॉपिंग ऑफ बोन क्या है। हम लोग जानते हैं कि हड्डियों में दर्द जो है एक कॉमन मसला है और ये हर उम्र में होता है, जिसमें आम तौर से जो दर्द हम लोग देखते हैं उसमें रूमेटॉइड अर्थराइटिस है, ऑस्टियोआर्थराइटिस है, गाउट है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है, ये सब भी जोड़ों के दर्द हैं। लेकिन इन सब से हट करके एक और दर्द है जो Nutrition की कमी से हर उम्र में और हर जिन्स को हो हुआ करता है, जिसके बारे में समझने के लिए आज हमारे साथ फिर से मौजूद हैं हकीम सैयद अब्दुल अली क़ादरी साहब। आइए हम उनका इस्तकबाल करते हैं। Welcome हकीम साहब। आज फिर अपने इस प्रोग्राम के चौथे एपिसोड में हम आपका इस्तकबाल करते हैं।
बहुत शुक्रिया।
हकीम साहब, हमारे व्यूअर्स ने पूछा था कि Nutrition की कमी से हड्डियों में दर्द होता है, ये बचपन में भी होता है, कभी जवानी में भी होता है और हर उम्र में होता है, मर्द और औरत सबको होता है। उसको एक ख़ास नाम से एक दर्ज है, पॉपिंग ऑफ बोन कहते हैं। आप इसको कैसे समझ समझते हैं और हमें या हमारे व्यूअर्स को आप कैसे समझाएंगे?
पॉपिंग ऑफ बोन को अगर आम फ़ाम ज़बान में अगर कहा जाए या समझाने के लिए कहा जाए तो हड्डियों की कड़कड़ाहट एक नाम इसको दिया जा सकता है कि हाँ, हड्डियों की कड़कड़ाहट। लेकिन मसला इसमें यह है कि हर जो Nutrition की कमी से ये होता है। अब ये Nutrition की कमी हर उम्र के हर जिन्स में ये पा, पाई जाती है, यानी बिला तफरीक़ उम्र और जिन्स हर आदमी इसमें मुब्तला है, चाहे वो बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, औरतें हों, मर्द हो, मतलब कोई भी ले लें और हर आदमी किसी न किसी हालत में इस तरह के दर्द से उसका साबका ज़रूर पड़ा है। तो जब ये बच्चे हम लोग बच बचपन में हुए तो एक टेटैनी नाम का एक बीमारी हर आदमी सुना करता है कि टेटैनी हो गई हमको। तो काफ मसल में यानी अदला का अदला जो है उसमें जो दर्द होता है वो उसको टेटैनी कहते हैं। यही बच्चे जब ये एक एक दो साल की उम्र की या तीन चार साल के उम्र में भी ये तकलीफ़ होती है, लेकिन जैसे ही बच्चा सात साल आठ साल की उम्र के इस पर बैठता है और उसकी उम्र बढ़ती है तो उम्र बढ़ती है तो उम्र बढ़ने में उसका जो जो हड्डियों की अपनी लंबाई है वो बढ़ेगी, तो हड्डियों में ग़िज़ाइयत यानी Nutrition की उसको Nutrition की ज़रूरत पड़ेगी। ये जो Nutrition की ज़रूरत पड़ी, एक बैक पड़ी, कभी कभी कोई कोई बच्चा होता है एक बैक लंबा हो जाता है, तो उस हालत को फिर जो है सो ऑसगुड शैटस डिजीज़ कहते हैं कि एक बैक बच्चा लंबा हो गया, अब उसके दर्द उसको हाथ पाँव में और पाँव में ख़ास तौर पर उसके एक दर्द शुरू हो गया। अब यही दर्द जब हम पहुँचे तेरह साल, चौदह साल की उम्र में, तब होने लगा, तब वो ऐसी हालत में वो ऑस्टियोपीनिया कहलाता है, चाहे वो किसी को भी हो, मर्द को हो, बच्चे में जवान को हो, जवान मर्द को हो या जवान औरत को हो, दोनों हालत में वो दर्द जो कहलाता है वो ऑस्टियोपीनिया कहलाता है।
जी।
अब ये चलता है चालीस साल की उम्र तक रहा तो ये दर्द ऑस्टियोपीनिया कहलाएगा।
जी।
लेकिन बीच में अगर किसी लड़की की उसमें शादी हो गई, अब एक जिन्स हम लोगों का शादी हो गई, उसके बच्चे हो गए, अब उस हालत में उसको जो दर्द शुरू हुआ बच्चे के पैदाइश के वजह कर जो उसका कैल्शियम बहुत ज़्यादा यूटिलाइज़ हुआ, उसके वजह से उसके हड्डियों में जो दर्द शुरू हुआ तो वो ऑस्टियोमलेशिया कहलाता है।
जी। पैदा जी।
ये कहलाता है जब तक कि उसको मेनोपॉज ना हो जाए तब तक का वो ऑस्टियोमलेशिया वो एक ख़ास जिन्स मतलब औरतें ही हमारी बच्चियाँ ही जो हैं उससे मुतासर होती हैं। अब यही ऑस्टियोमलेशिया ऑस्टियोपोरोसिस में तब्दील हो जाएगा पैंतालीस साल की उम्र के बाद, जब हाँ या मेनोपॉज के बाद दोनों जिन्स में हो जाएगा।
या मेनोपॉज के बाद।
अब वो चाहे मर्द हो या औरत हो, यानी मर्द बूढ़े या या बूढ़ी औरत, दोनों का अगर हड्डियों में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, ऐसा दर्द कि वो तकलीफ़ से बाहर हो रहा है, तो वो ऑस्टियोपोरोसिस कहलाता है।
और
लेकिन बुढ़ापे में जो एक बहुत ज़्यादा अनबियरेबल पेन होता है, वहाँ पर पहुँच करके फिर हम लोगों को तशख़ीस में थोड़ा कर लेना चाहिए कि कहीं ये दूसरी तरफ किसी ख़तरनाक बीमारी की तरफ तो ये दर्द नहीं जा रहा है, सिर्फ ऑस्टियोपोरोसिस वहाँ पर नहीं समझना चाहिए। वो ख़ास तौर पर साठ से अस्सी के दरमियान में अगर किसी को होता है या साठ साल के ऊपर के किसी को होता है तो वहाँ पर डिफरेंशियल डायग्नोसिस कर लेनी चाहिए।
आपने अभी तक जो समझाया वो ये कि कहीं ना कहीं Nutrition की कमी से हर उम्र को जोड़ में दर्द या बोन में पेन होता है, लेकिन असल जो सवाल था वो पॉपिंग ऑफ बोन, यानी बोन में कड़कड़ाहट या आवाज़, उसका कहीं पर जिक्र नहीं आया। वो आखिर क्या है जिसको लोग जानना चाह रहे हैं?
यही जब ग़िज़ाइयत की कमी जब होती है तो आदमी का जो जोड़ है, कोई भी चीज़ मशीन चलती है तो उसमें कुछ ना कुछ रुतूबत उसको फ्लूइड चाहिए उस जोड़ को चलाने के लिए। तो ग़िज़ाइयत की जो कमी होती है तो उसमें वो फ्लूइड थोड़ा सूखती है, तो कभी कड़ से कभी ये अब कुछ बचाने के बजाने के भी आदत होती है क्या बैठे बैठे बजा रहे हैं तो ये कड़कड़ की आवाज़ आती है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है। असल सिग्निफिकेंसी जो है वो उसके दर्द की है।
जोड़ों के दर्द या बोन के दर्द या जिस टॉपिक में हम लोग बात कर रहे हैं कि Nutrition की कमी से जोड़ों में दर्द होता है या हड्डियों में दर्द होता है, इसके लिए अलग अलग उम्र में डायग्नोसिस अलग अलग है, डायग्नोसिस का तरीक़ा अलग अलग है, या कोई एक ही तरीके से डायग्नोसिस की जा सकती है?
छोटे बच्चों में तो ज़्यादातर डायग्नोसिस हम लोग क्लिनिकल ही कर लेते हैं, उनको दबा कर देख लेते हैं कि प्रेशर देने से उस दर्द में फ़ायदा हो रहा है या प्रेशर देने से दर्द जो है सो बढ़ रहा है। अगर प्रेशर देने से दर्द में फ़ायदा हो रहा है, वो कह रहा है कि हाँ मसाज आपने किया तो हमको बहुत अच्छा लगा, तो ऐसी हालत में फिर उसको बहुत ज़्यादा नहीं करते हैं, दूध पर उसको फोकस करते हैं मेनली कि आप दूध को इसको खिलाइए।
और उसके क्लिनिकल डायग्नोसिस बच्चों में ज़्यादातर क्लिनिकल डायग्नोसिस है और उसको सिर्फ दबा करके ही हम पता कर ले सकते हैं कि इसको ग़िज़ाइयत की कमी है या कुछ और भी बीमारी है।
मतलब क्लिनिकल डायग्नोसिस से
कभी बड़ी बड़ी उम्र में भी जैसे ही थोड़ा सा टीन एज में आदमी पहुंचा तो वैसी वैसी हालत में भी ज़्यादातर जो है वो क्लिनिकल ही है। इसमें पहचान जो होती है वो क्लिनिकली ही हम पहचानते हैं उसको। उसमें कभी किसी की बहुत ज़्यादा एक बैग वज़न कम हो, हो रहा हो या कुछ हो रहा हो तो ऐसी हालत में किसी कुछ कुछ टेस्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो वो तो हम लोग चूँकि हम लोग सेल्फ मेडिकेशन बहुत ज़्यादा मना करते हैं तो हम तो एक आम आदमी को बता रहे हैं तो इसलिए वो जो है फिर जो टेस्ट का जो पहलू है वो हम लोग अपने तबीब पर छोड़ें अपने फिजिशियन पर छोड़ें तो वो ज़्यादा अच्छा है।
चलिए इतना तो समझ में आया कि अलग अलग उम्र में जो है वो Nutrition की कमी की वजह से हड्डियों में दर्द होता है। तो डायग्नोसिस होने के बाद इसका इलाज क्या करेंगे, या फिर ये भी हम जानना चाहेंगे कि ये तो किसी को हो गया तब तो उसका इलाज करेंगे, उससे बचने के क्या उपाय हैं ये भी बताइए, और उसका इलाज क्या है ये ये भी बताइए।
डायग्नोसिस में एक बात छूट गई थी कि हम लोग रिकेट्स को ज़रूर देख लें छोटे बच्चे का, कि रिकेट्स तो नहीं है, रिकेट्स है तो उसका फिर पूरे तौर पर अच्छे से उसका इलाज करना चाहिए। वो सुखवा जो हम लोगों के यहाँ कहलाता है, अब उसको झाड़ फूँक के चक्कर में बहुत ज़्यादा हम लोग फिर उसको ख़राब कर देते हैं, तो उसको रिकेट्स को तो वहाँ पर देख लेना चाहिए। दूसरे ये मर्ज़ ना हो, अक्सर उमूमन होता है बच्चे दिन भर खेलते हैं, रात में आकर पाँव में दर्द की तकलीफ़ बताते हैं, तो उनको दूध पर तो ज़रूर रखा जाए। दूध जो बच्चा पैदा होता है तो दूध के अलावा कुछ नहीं जानता है, लेकिन जैसे ही थोड़ा सा बड़ा होता है वो दूध से ही कतराने लगता है। तो बच्चे को दूध पर तो बहुत ही आसानी से उसको उस पर रखना है। तो फिर ये डिज़ीज़ और अगर उसने अपने बचपन में 20 साल की उम्र तक दूध का अच्छे से इस्तेमाल कर लिया तो फिर बाकी जो हम टर्म यूज़ किया था ऑस्टियोपीनिया या ऑस्टियोमलेशिया या ऑस्टियोपोरोसिस, इन सब से वो बचा रहेगा। हम लोगों के पास 20 साल का ही एक वक्त रहता है, उस वक्त हम लोग जो है जो चीज़ खा रहे हैं और वो जो बच जा रही है वो हड्डी की तरफ जाती है। लेकिन एक उम्र को जब पहुँचेंगे 50 साल के ऊपर ऊपर तब अब हम जितना खा रहे हैं वो सब यूटिलाइज नहीं हो रहा है, बहुत सा हम उतना खा भी नहीं पा रहे हैं। तो अब अब ऐसी हालत में अब जो हमने 20 साल या 30 साल की उम्र तक जो खा कर जमा किया है वो अब हड्डी से निकल करके जिस्म की दूसरी ज़रूरतों को पूरा करेगा। वो कैल्शियम, वो विटामिन डी और वो सब हड्डियों से निकलेगी और निकल करके हमारे कल्ब को चलाएगी, दिल को चलाएगी, आपके किडनी को चलाएगी, लीवर को का जो फंक्शन है उसको अंजाम देगी। वो सब अब जितने Nutrition न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है जो हम ग़िज़ा से नहीं ले पा रहे हैं तो अब वो हड्डी घुल करके देती है, जिसकी वजह से वो ऑस्टियोपोरोसिस भी वो
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि जो ग्रोइंग एज है इसमें जब तक ग्रोइंग एज है तब तक जो है Nutrition प्रॉपर मिलना चाहिए, उसमें कोई कमी नहीं रहनी चाहिए।
नहीं होना चाहिए। प्रॉपर धूप में भी बैठना चाहिए। सही बात बोल रहे हो कि जब आदमी का ग्रोइंग एज है, जिसमें अपने खाना पीना खा करके आपने आगे की लड़ाई के लिए अपने आप को तैयार करना है, तो ऐसे ऐसी हालत में धूप एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। आजकल क्या है, हम एसी में बैठे हुए हैं, धूप नहीं ले पा रहे हैं, तो कुछ ना कुछ वक्त निकाल करके अपना अपने को बाहर निकालें, धूप में बैठें, चाहे वो सुबह का हो या शाम का हो, अपने जो धूप का जो वक्त है उसमें किसी भी वक्त की धूप आपको फ़ायदेमंद हो सकती है। हाँ, सुबह में इसलिए कहा जा सकता है कि उस वक्त बर्दाश्त होगी, शाम में इसलिए कहा जा सकता है कहा जाता है कि आपको बर्दाश्त होगा, लेकिन धूप का फ़ायदा तभी होगा जब हम अच्छी तरह से ग़िज़ा खाएंगे। और ऐसी हालत में विटामिन डी तो और कैल्शियम कैल्शियम हमको दूध से मिल जाता है। विटामिन डी के लिए मेरे पास अगर प्रोडक्ट देखें या सोर्स देखें तो मेरे पास एक ही सोर्स अच्छा सोर्स बचता है, वो अंडा बचता है। इसलिए अंडा तो कभी इस्तेमाल करें और नहीं तो विटामिन डी के बिला किसी तफरीक के, के ये एलोपैथ है या क्या है, विटामिन डी आपका इस्तेमाल आपको ज़रूरी है, जो करते रहना चाहिए उमूमन। वरना जो है हम अक्सर ये देखा है कि धूप में काम करने वाले मज़दूर के अंदर भी विटामिन डी की कमी है, हालांकि वो मुस्तकिल धूप में रह रहा है फिर भी विटामिन डी की कमी है। ये इस बात का इजहार करता है कि ग़िज़ाइयत भी उतनी ही ज़रूरी है जितनी धूप ज़रूरी है। सिर्फ धूप में बैठ कर के हम वो हासिल नहीं कर सकते और ना हम सिर्फ ग़िज़ा से वो चीज़ हासिल कर सकते हैं, दोनों बहुत ज़रूरी है। अगर किसी को इतना करने के बाद भी हड्डी में दर्द हो जाता है, वो प्रॉपर ग़िज़ा ले रहा है, धूप में बैठ रहा है, फिर भी अगर उसको हड्डी में दर्द हो जा रहा है, तो ऐसी हालत में क्या करना चाहिए? तो ऐसी हालत में एक तो यह है कि एक एक मसला और भी है कि वो ना हो, उसके लिए एक बीच बीच बात थोड़ा सा छूट जाती है हमको कि हम अपनी बच्चियों को ज़रूर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वाली ग़िज़ा जो है खजूर और खीरा, वो वाला जो है ज़रूर अपने बच्चियों को इस्तेमाल कराएं। और हम बड़े भी उसको कर सकते हैं कि खीरा को काट दिया, उसके बीच में बीच में खजूर मतलब सैंडविच की तरह उसको बना खजूर रखा और इसको खाया। ये अगर करते रहेंगे तो उमूमन दर्द नहीं होता है। खैर चलिए, इसके बाद भी अगर दर्द हो जाए तो तो ऐसी हालत में हम लोगों के यहाँ सबसे अच्छी दवा हलवा घेकवार है, जिसका एक एक चम्मच सुबह शाम लेना बहुत मुफीद रहता है। अर्क माउल लहम है, जिसको या तो शिकंजबीन में मिला दीजिए या सिनकारा में मिला दीजिए या किसी भी यूनानी जो सिरप है उसमें दोनों को उसको मिला करके उसको एक एक कप सुबह शाम लें। उससे पहले अगर गोल मिर्च को उबाल करके उसमें इसको मिला करके लेते हैं तो आपको इससे बहुत अफा अफाका रहेगा, ख़ासतौर पर जब ऑस्टियोपोरोसिस की हालत में हम पचास साल और साठ साल की उम्र में पहुंच गए पहुंच गए हों तो।
तो ऑस्टियोपोरोसिस में एक चीज़ और हम बता देते हैं कि ऑस्टियोपोरोसिस जब हो जाए, वैसी हालत हो जाए, तो अभी तो हमने जो नाम लिया तो वो खैर है ही है। उसके साथ गेहूं का लड्डू अगर बन जाए, गेहूं को भून देना है, भून करके उसको पाउडर कर लेना है, उसमें गुड़ मिला दिया और घी मिला करके उसका लड्डू बना लिया। और सिर्फ डायबिटीज़ वाले इसको उतना इस्तेमाल ना करें, उसको यूँ ही इस्तेमाल कर लें। तो ये जो जले हुए गेहूँ का जो लड्डू है, ये हड्डियों के अक्सर अमराज में फ़ायदा करता है। जितना नाम तुमने अभी शुरू में इंट्रोडक्शन में जो नाम लिया था, उन सारी हालत में भी ये लड्डू का हलवा बहुत है। यहाँ तक कि चोट के दर्द में भी बहुत ज़्यादा इसका इसका मुफीद है और चोट के दर्द में भी ये खाया जा सकता है। एक हालत जो होती है बचपन में होती है, उससे बहुत ज़्यादा लोग बच्चे परेशान रहते हैं, वो टिटैनी वाली हालत है। वो टिटैनी एक आम लफ्ज़ है, हर कोई जा उसको कहता है, यानी उसके फिल्ली में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो वैसे वैसे वैसी हालत में उसको दूध का तो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है ही। हलवा घेकवार जब अगर वो चार साल का से ज़्यादा का हो गया है तो हलवा घेकवार उसको आम तौर पर उसको दिया जा सकता है। और वही ग़िज़ाइयत को जितना अच्छा रखेंगे, माजून फ़लासफ़ा भी इसमें है, बच्चे को भी दे सकते हैं आप उसको, चार साल की उम्र के से ज़्यादा के बच्चे को उसको दे सकते हैं।
आज हम लोग बात कर रहे थे Nutrition की कमी की वजह से होने वाले हड्डियों में दर्द और उसको कहीं इंग्लिश में पॉपिंग ऑफ बोन भी लिखा है और इसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हकीम साहब ने दी कि ये किन लोगों को होता है, किस उम्र में होने पर क्या उसका टर्म इस्तेमाल किया जाता है और उसके तदारुक भी बताया, उसका प्रिवेंशन भी बताया उन्होंने, इनका इसका इलाज भी बताया और अलग अलग उम्र में भी अलग अलग तरीके का इलाज भी हो सकता है। और आ, इसी के साथ हम हकीम साहब को शुक्रिया अदा करते हैं कि इसी तरह की अलग अलग टॉपिक पर हम लोगों को अवेयर करते रहें, लोगों को बताते रहें और फिर अगले हफ्ते एक अलग टॉपिक के साथ हम हाज़िर होंगे। तब तक के लिए हम आप सबका शुक्रिया अदा करते हैं और हकीम साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे किसी और एपिसोड में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह।